साथियों, जब सही नियत से फैसले लिये जाते हैं, सही नीती बनाई जाती हैं, तो उसके परणाम भी अधुद्भूत होते हैं, अभुत्पुर्व होते हैं, इसका प्रमान एक प्रमान अभी कुछी दिन पहले देश ने देखा है, निती आयोक की रिपोर्ट में आया है, कि सिर्फ पांच साल के भीतर ही, भारत में साड़े तेरा करोड भारतिय गरीबी रेखा से उपर आ गए हैं, भारत की इस सफलता में सरकारी कर्मचारियों की भी मेहनत रही हैं, गरीबों को पक्का घर देनी की योजना हो, गरीबों के लिए सावचालाय बनाने की योजना हो, गरीबों के घर में बिजली कनेक्शन देने की योजना हो, ऐसी अनेकों योजनाओं को हमारे सरकारी कर्मचारी ही गाउँ गाउँ गर गर जन सामान्य तक लेकर गए, जब ये योजनाएं गरीब तक पहुँची, तो गरीबों का मनोबल भी बहुत बड़ा, विश्वास पादा हुआ, ये सफलता इस बात की पती है, कि हम मिलकर भारत से गरीबी दूर करने के प्रयास बढ़ाएं, तो भारत से गरीबी पूरी तरह से दूर हो सकती है, और इसमें निश्चित तोर पर देश के हर सरकारी कर्मचारी की बहुत बड़ी भूमी का है, गरीब कल्याण की जो भी योजनाएं, आपको खुद भी उनके प्रती जागरत रहना है, और जन्ता को भी उसे जोड़ना है, साथियों, भारत में कम होती गरीबी का एक और पक्ष है, कम होती गरीबी के बीच देश में नियो मिडल कास का लगातार विस्तार हो रहा है, इससे रोजगार के नए आउसर बन रहे हैं, भारत में बढ़ते नियो मिडल कास की अपनी डिमांड से हैं, अपनी अकांग से हैं, इस दिमांड की पूर्ती के लिए आज देश में बड़े पैमाने पर मैनुफेक्टरिंग हो रही है, आज जब हमारी फेक्टरियां, हमारे उद्यो रिकॉर्ड उत्पादन करते हैं, तो उसका लाब भी सबसे अधीक हमारे युवाओं को होता है, आज कल आप देखिये, आए दिन किसी नए रिकॉर्ड की चर्चा होती है, नए एच्विमेंट की चर्चा होती है, भारत से रिकॉर्ड मोबाइल फोन एक्सपोर्ट हो रहे हैं, भारत में इस साल के पहले छे महिने में जितनी कारों की विक्री हुई है, वो भी उत्सा बढ़ाने वाली हैं, इलेक्ट्रिक विकल्स की भी भारत में रिकॉर्ड विक्री हो रही हैं, यह सब देश में रोजगार बढ़ा रहे हैं, रोजगार के अवसर बढ़ा रहे हैं,